फिल्म जवाहर भट्टा से साल 1944 में अपनी करियर की शुरुआत करने के बाद दिलीप साहब ने साल उन्नीस सौ उनचास में फिल्म अंदाज से अपनी अलग पहचान बनाई। देखते ही देखते गंगा जमुना और देवदास से लेकर फिल्म उन्होंने मुगले आजम से लेकर कर्मा और नया दौर से भारत देश के हिंदी सिनेमा का पूरा इतिहास ही बदल कर रख दिया। इसलिए कहा जाता है कि हिंदी सिनेमा को हमेशा इस बात से याद किया जाएगा, ये कहकर याद किया जाएगा कि दिलीप साहब से पहले और दिलीप साहब के बाद का सिनेमा, ये नाम दिया गया दिलीप साहब के करियर की वजह से। उस दिलीप साहब की हंसी भी अपने आप में सबसे खूबसूरत थी। जी हाँ, दिलीप साहब अक्सर इंटरव्यू देते हुए बातों ही बातों में हंसा करते थे। अब दो दिन गुजर चुके हैं दिलीप साहब के गुजरे हुए। अब दिलीप साहब की हंसी लोगों को सता रही है, क्योंकि दिलीप साहब अब हंसते नजर नहीं आए हैं। पिछले दस साल से दिलीप साहब को किसी ने बहुत ही ज़्यादा हंसते मुस्कुराते नहीं देखा, क्योंकि ये सब जानते हैं कि दिलीप साहब दस साल से तमाम प्रकार की बीमारियों से जूझ रहे थे और बुढ़ापे की वजह से काफ़ी लाचार रह रहे थे। और सायरा बानो को बुढ़ापे में दिलीप साहब को खुश करते हुए, उन्हें हंसाते हुए, उन्हें मुस्कुराने को मजबूर करते हुए अक्सर देखा जाता था। कोशिश करती थी सायरा दिलीप साहब को हंसाने की, और सायरा बानो की ज़िंदगी में इसके अलावा और कुछ नहीं था। ज़िंदगी में दिलीप साहब को खुश रखना, उनकी खुशियों की परवाह करना, यही उनकी पूरी दुनिया बन चुकी थी। सच कहा था सायरा ने कि उनकी सांसें दिलीप साहब हैं। ऐसे में सायरा बानो को अकेला छोड़ गए दिलीप साहब की गुजरने से जिस सदमे में डूबी है सायरा, इस सदमे से उभरने में न जाने उन्हें कितना समय लगेगा। खैर, यहाँ पर जब बात दिलीप की हंसी की हो रही है तो अपने ज़माने में राज कपूर से लेकर देवानंद के साथ, धर्मेंद्र से लेकर बॉलीवुड इंडस्ट्री में हर बड़े कलाकारों के बीच दिलीप साहब का जो सबसे ख़ास अंदाज़ था, देवानंद, राज कपूर, इन लोगों के साथ इनकी हंसी के अलग ही रूप थे और सबसे ज़्यादा खूबसूरत ज़िंदगी उनकी उस वक्त ही थी। और बुढ़ापे की बात की जाए तो बुढ़ापे में वो भले ही घर के अंदर ही रह गए, लेकिन उन्हें इस बात का गम नहीं, क्योंकि उनकी पत्नी ने एक पल के लिए भी उन्हें कभी अकेला नहीं छोड़ा। जी हाँ, दिलीप साहब की हंसी खुशी सब सायरा बानो ही बन चुकी थी। सायरा के लिए दिलीप हमेशा जीना चाहते थे और जीने की उम्मीदें उनके अंदर कम नहीं हुई, क्योंकि वो सायरा को अकेला नहीं छोड़ना चाहते थे। NEXT9NEWS रूम से तृप्ति की रिपोर्ट।